कच्ची केरी का आम पना बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी चीनी और एक कटोरी पानी सेम मेजरमेंट रखेंगे इसे रख दिया है गैस पर गरम होने के लिए तो जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाएगी हम गैस बंद कर देंगे और इसे बहुत अच्छे से हमें ठंडा कर लेना है यहाँ पर हमें कोई चासनी नहीं बनानी है सिर्फ और सिर्फ शुगर को मेल्ट करना है तो यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है उसके बाद मैंने यहाँ पर एक कच्छी केरी ली है केरी को बहुत अच्छे से धो ले धोने के बाद इसका जो छिलका है वो निकाल लिया और इसे छोटा इस तरफ कट कर लिया है मिकसर जार में इस केरी के चंक्स डाल दे उसके साथ मैं यहाँ पर डाल रहो एक हरी मिर्जी जो की ऑप्शनल है और जित्ती केरी मैंने ली है उससे डबल मैंन ले रही हूँ यहाँ पर पुदिना के पत्ते और थोड़ा सा पानी डाल के हम जो है इसकी प्यूरी बना लेंगे पानी आप अपने हिसाब से डाल जकते हैं तो यहाँ पर एक बरतन ले ले फिर उसके बाद आपको इस तरह से चंडी ले लेनी है और इस प्यूरी को हम चान लेते हैं और मैंने यहाँ पर मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि बिल्कुल भी वेस्ट ना हो और इसे अच्छे से स्ट्रेइन कर लेते हैं तो यहाँ पर टोटल मैंने धाई कलास पानी डाला है पानी की क्वेंटिरी डिपेंड करता है कि कैरी कित्ती खट्टी है उसके बाद वन टी स्पुन काला नमक और वन टी स्पुन डाल रही हूँ बुनेवे जीरे का पाउडर काला नमक और जीरे का पाउडर भी डिपेंड करता है कैरी के टेस्ट पे उसके बाद यहाँ डाल दिया है सुगर सिरप सुगय सिरफ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा जितना मीठा आपको पसंद है तो ये लेजी हमारा ठंडा ठंडा कच्चे आम का पन्ना रेडी है ये समर सीजन आप इसे इंजोई करें बाबाई